तो हे गाइस welcome back. तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट बना के दिखाने वाला हूँ जिसकी मदद से आप अपने घर के अप्लायंसेस को रिमोट के जरिए कंट्रोल कर सकते हैं। आप इसे अपने कोई भी टीवी के रिमोट या एम्पलीफायर के रिमोट से इजीली कंट्रोल कर सकते हैं और इसे बनाना भी बेहद ही आसान है। तो इसे कैसे बनाना है उसकी सारी डिटेल मैंने इस वीडियो में दिखाई है, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। So without further do let's get into it.
So this video is sponsored by JLCPCB, जो कि वर्ल्ड की फास्टेस्ट पीसीबी मैन्युफैक्चर कंपनी है। यहाँ से आप एक से चार लेयर के पीसीबी सिर्फ दो डॉलर में ऑर्डर कर सकते हैं और यहाँ पर आप पीसीबी असेंबल को फ्री में कर सकते हैं। JLCPCB से पीसीबी को ऑर्डर करना काफ़ी आसान है। सिंपली आपको यहाँ पर अपनी गर्बर फाइल को अपलोड करना है और सेव टू कार्ट कर देना है। उसके बाद चेकआउट पर क्लिक कर देना है और अप्रोक्स आठ से नौ दिन के अंदर आपको आपका पार्सल मिल जाएगा और आपके जो पीसीबी आएंगे उनकी क्वालिटी काफ़ी हाई होने वाली है। तो जाइए डिस्क्रिप्शन में से गर्बर फाइल को डाउनलोड कीजिए और JLCPCB से ऑर्डर कर लीजिए।
तो फ्रेंड जैसे कि आपको पता है ये एक IR Receiver है जिसमें तीन पिन्स होती हैं। तो पहली पिन इसकी आउटपुट की होती है, दूसरी पिन इसकी ग्राउंड की और जो इसकी तीसरी पिन होती है वो अपनी बीसीसी की पिन होती है। सर्किट कैसे वर्क करता है उसे दिखाने के लिए मैंने अपने IR Receiver को ब्रेड बोर्ड में लगा लिया है। उसमें हमने पॉजिटिव और निगेटिव इनपुट भी दे दिया है और साथ ही साथ इंडिकेशन के लिए एक LED को भी कनेक्ट कर दिया है। अब मैं जैसे ही इसके पास अपना IR remote लाकर रिमोट का बटन प्रेस करता हूँ तो हमारी LED एक बार को ब्लिंक होकर बंद हो जाती है और जैसे ही हम अपने बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखते हैं वो ब्लिंकिंग करना स्टार्ट कर देती है। लेकिन हमें एक ऐसा सर्किट बनाना है जो हमारे सिर्फ एक बार पर सर्किट को ऑन कर दे और दूसरे बार प्रेस करने पर सर्किट को ऑफ कर दे। तो उसके लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ अपनी C D four zero one seven I C का, जो कि इसी पर्पज़ के लिए बनाई जाती है। तो ये सर्किट मैंने डिज़ाइन किया है जो कि हमारे C D four zero one seven I C को यूज़ करके हमने एक रिमोट कंट्रोल सर्किट बनाया है। सबसे पहले इसे ब्रेडबोर्ड पर टेस्ट करके देखता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपने सारे कंपोनेंट्स और कुछ जंपर वायर्स ले लिए। तो चलिए फटाफट से इसके कनेक्शंस ब्रेडबोर्ड पर कर लेते हैं। कनेक्शंस करने के बाद हमारा सर्किट कुछ इस टाइप से दिखेगा। तो अब हम इसमें एक 3.7 वोल्ट की बैटरी को कनेक्ट कर कर इसमें इनपुट दे देते हैं। बैटरी कनेक्ट हो जाने के बाद हमारा सर्किट एकदम रेडी टू यूज़ है। रिमोट का बटन एक बार दबाने पर LED ऑन हो जाती है और फिर से दबाने पर हमारी LED जो है वो ऑफ हो जा रही है, यानी कि हमारा सर्किट सक्सेसफुली क्रिएटेड हो चुका है और काफ़ी अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। तो अब हम इस सर्किट के साथ रिले लगाकर अपने एसी अप्लायंसेस को कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन दिक्कत यहाँ आ रही है, ये दिखने में थोड़ा सा मैसी लग रहा है और अनप्रोफेशनल सा दिख रहा है। तो उसके लिए मैंने कुछ पीसीबीज प्रिंट कराए हैं JLCPCB से, जो कि काफ़ी हाई क्वालिटी के पीसीबी बिल्ड कराती है काफ़ी कम टाइम पर। तो अगर आपको भी अपने प्रोजेक्ट के लिए पीसीबी प्रिंट कराने हैं काफ़ी हाई क्वालिटी के तो प्रिंट करा सकते हैं। JLCPCB website का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब यहाँ पर देख लेते हैं कि क्या क्या कंपोनेंट्स हमारे इस सर्किट में लगने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लेंगे एक 16 पिन का IC Base, उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे एक TSOP1738 का IR Receiver, एक BC547 Transistors, एक 330 ओम का रेजिस्टेंस, एक 220 ओम का रेजिस्टेंस, टू वन के का रेजिस्टेंस, एक 100 UF 25 volt का कैपेसिटर, एक 1N4007 Diode, एक LED जो कि आप कोई भी कलर के ले सकते हैं, एक 2 pin Terminal Block, एक 2 pin Connector, एक 5 वोल्ट रिले और अपनी CD4017 IC। तो सबसे पहले मैं एक एक करके अपने कंपोनेंट्स को PCB पर लगा लेता हूं और काफ़ी अच्छी तरह से उन्हें सोल्डर कर लेता हूं। तो सोल्डिंग हो जाने के बाद हमारा सर्किट कुछ इस टाइप से दिख रहा है। अब इसमें आप देख सकते हैं पीछे कुछ एक्सेस वायर लगे हुए हैं, तो चलिए अब उन्हें अपने कटर की मदद से कट करके हटा देते हैं। तो वायर्स कट करने के बाद हमारा सर्किट जो है एकदम रेडी टू यूज़ हो चुका है, लेकिन अभी हमें इसमें बेस में अपनी आईसी को लगाना है। तो चलिए CD4017 IC को इसमें लगा लेते हैं। आईसी को लगाने के बाद अब हमारा सर्किट फुल्ली एकदम रेडी हो चुका है। तो इसके टेस्ट करने से पहले मैं इसके सर्किट डायग्राम के बारे में आपको कुछ डिटेल्स दे देता हूं। तो ये है इस प्रोजेक्ट का सर्किट डायग्राम, जिसमें हमने सिंपली एक IR Receiver को अपनी CD4017 IC के साथ कनेक्ट कर दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पिन नंबर 2 और पिन नंबर 3 को IR Receiver की हमने पॉजिटिव और निगेटिव के साथ कनेक्ट कर दिया है। फर्स्ट वाली पिन से एक 1K के रेजिस्टेंस को हमने 14 पिन के साथ कनेक्ट कर दिया है। तो हम इसका आउटपुट अपने पिन नंबर 2 से लेंगे, जो हमारी आईसी की पिन नंबर 2 है वहाँ हमने एक रेजिस्टेंस लगाया है जिससे हमारी LED ख़राब ना हो और काफ़ी लंबे समय तक चलती रहे। तो ये थे कुछ सर्किट डायग्राम के बारे में डिटेल, और ये सर्किट डायग्राम डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने सर्किट की टेस्टिंग की तरफ। तो सर्किट का ये वाला जो 2 pin Connector है, यहाँ पर हम सर्किट को इनपुट देंगे और ये हमारा जो Terminal Block है यहाँ पर हम अपने एसी अप्लायंसेस को लगाकर कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक सेटअप बनाया है जिसमें अपने एक 5 वोल्ट चार्जिंग जैक के साथ अपना 2 pin Connector को कनेक्ट कर लिया है। अब हम यहाँ पर डायरेक्ट मोबाइल चार्जर से इसे इनपुट दे सकते हैं जो कि 5 वोल्ट कॉन्स्टेंटली से देता रहेगा। मैंने यहाँ पर अपना जो है 2 pin Connector इसके साथ कनेक्ट कर दिया है सर्किट के साथ, और उसमें एक 5 वोल्ट का चार्जर भी कनेक्ट कर दिया है। और चार्जर कनेक्ट करते ही हमारा सर्किट एकदम रेडी टू यूज़ है। और जैसे ही मैं अपने IR remote का बटन प्रेस करता हूँ हमारी LED ग्लो कर जाती है और कॉन्स्टेंटली जलती रहती है जब तक कि मैं दूसरा बटन प्रेस नहीं करता हूँ। इससे एसी अप्लायंस को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर मैंने एक बल्ब होल्डर को एक प्लग के साथ कनेक्ट कर दिया और साथ ही साथ उसमें एक वायर में कट लगा दिया। अब जो कट लगे हुए वायर थे वो हमने 2 pin Terminal Block के साथ लगाकर स्क्रू ड्राइवर से काफ़ी अच्छी तरह उसे टाइट कर देते हैं। वायर कनेक्ट हो जाने के बाद अब मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ एक 9 वोल्ट की LED और अपनी LED को अपने होल्डर के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। अब हमारा सारा सेटअप रेडी टू यूज़ है। अब जैसे ही मैं अपने रिमोट का बटन दबाऊंगा हमारी LED ऑन हो जाएगी और फिर से दबाने पर हमारी LED ऑफ हो जाएगी, यानी कि हमारा सर्किट जो है और पीसीबी सक्सेसफुली क्रिएटेड हो चुका है। इस सर्किट की मदद से आप अपने घर के एसी अप्लायंसेज इजीली कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे अपने LED बल्ब्स और अपने Electric फैंस वगैरह इजीली कंट्रोल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। तो इस सर्किट के बारे में मैंने सारी डिटेल्स आपको दे दी है। तो वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर देना और कोई क्वेरी वगैरह हो तो कमेंट कर देना। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।